नमस्कार दोस्तों, मैं Alok Sharma आप सभी का स्वागत करता हूं आज के इस वीडियो में। और आज के इस वीडियो में मैं आप लोगों के लिए लेकर आया हूं मैथ्स के ये दो महत्वपूर्ण प्रश्न। और यह प्रश्न आपके class tenth maths MP board के वर्ष 2023 के एग्जाम में पूछे गए हैं। तो सबसे पहले यहाँ पर आपसे पूछा गया है कि आपको फाइंड करना है A one upon A two, B one upon B two और C one upon C two को, और आपको ये दो लीनियर इक्वेशन यहाँ पर दी गई हैं। इसके बाद यहाँ पर आपको ये दो लीनियर इक्वेशन दी गई हैं, इनको आपको सॉल्व करना है। तो सबसे पहले हम इस प्रश्न को सॉल्व करेंगे। तो ये जो दो इक्वेशन आपको दी गई हैं इनको हमने यहाँ पर लिख लिया है। इसके बाद हम इनका ट्रांसपोज करेंगे यहाँ पर फाइव और सेवन का, तो हमको ये इक्वेशन इस प्रकार से प्राप्त हो जाएंगी। इनको हम समीकरण एक और समीकरण दो यहाँ पर दे देंगे। इसके बाद ये जो दो इक्वेशन हैं इनको हम कंपेयर करेंगे। जो हमारा लीनियर इक्वेशन का स्टैंडर्ड फॉर्म होता है A one x plus B one y plus C one equal zero और A two x plus B two y plus C two equal zero से। तो यहाँ पर हम देखेंगे ए वन एक्स, तो ए वन की जगह यहाँ पर थ्री है, बी वन की जगह यहाँ पर टू है, सी वन की जगह माइनस फाइव है, और यहाँ पर ए टू की जगह यहाँ पर टू है, बी टू की जगह यहाँ पर माइनस एट है और सी टू की जगह यहाँ पर माइनस सेवन है। तो इनकी वैल्यू को हम यहाँ पर लिख लेंगे। और अब हमको फाइंड करना है A one upon A two, तो हम यहाँ पर देख सकते हैं A one upon A two करेंगे तो थ्री अपॉन टू हमारा आंसर होगा, और B one upon B two करेंगे तो टू अपॉन माइनस एट हमारा आंसर होगा, और C one upon C two करेंगे तो यहाँ पर माइनस से माइनस कैंसिल हो जाएगा, तो फाइव अपॉन सेवन हमारा आंसर होगा। और अब हम इस प्रश्न को सॉल्व करेंगे। यहाँ पर आपको linear pair equation दी गई है, इनको आपको सॉल्व करना है। तो सबसे पहले हम यहाँ पर इनको इक्वेशन वन और इक्वेशन टू यहाँ पर दे देंगे। इसके बाद इन दोनों इक्वेशन को हम प्लस कर देंगे तो हमको यहाँ पर मिलेगा टू एक्स इक्वल एटीन, क्योंकि जब हम दोनों इक्वेशन को प्लस करेंगे तो एक्स प्लस एक्स यहाँ पर टू एक्स हो जाएगा और प्लस वाई माइनस वाई यहाँ पर जीरो हो जाएगा, और फोर्टीन प्लस फोर करेंगे तो हमको यहाँ पर एटीन मिला। इसके बाद हम इसको सॉल्व करेंगे तो एक्स की वैल्यू यहाँ पर नाइन हो जाएगी और इस एक्स की वैल्यू को हम इक्वेशन वन में रख देंगे। इक्वेशन वन में जब हम एक्स इक्वल नाइन रखेंगे तो हमको मिलेगा nine plus nine plus y equal fourteen, और इसको हम ट्रांसपोज कर देंगे तो यहाँ पर y इक्वल फाइव हमको मिलेगा। इस प्रकार से हमारे आंसर हमको यहाँ पर मिल गए हैं x इक्वल नाइन और y इक्वल फाइव। और यदि आपको मेरा वीडियो पसंद आया हो तो इसको लाइक अवश्य करें, और यदि आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब अवश्य करें। आपने मेरे वीडियो को देखा इसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you.